दोस्तों स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल वीडियो में। आप अपनी वेबसाइट WordPress की वेबसाइट के अपलोडेड पोस्ट में यूआरएल का स्ट्रक्चर कैसे चेंज कर सकते हैं और साथ में आप डॉट एच टी एम एल कैसे लगा सकते हैं, जैसे कि आप इस तरह से देख सकते हैं। ये हमारा मेन डोमेन नेम है, ये पोस्ट नेम है और पोस्ट के लास्ट में डॉट एच टी एम एल लिखा हुआ है। ठीक है, अधिकतर आप वेबसाइट में देखेंगे डॉट एच टी एम एल लिखा होता है या किसी किसी में नहीं लिखा रहता है और या किसी किसी में बैक स्लैश दिया रहता है, फॉरवर्ड स्लैश जो भी बोलते हैं। इसको हटाना है तो कैसे हटा सकते हैं? सिंपल, आप अपनी WordPress की वेबसाइट के होम पेज में चलिए और सेटिंग में जाने के बाद परमालिंक्स में जाइए और कस्टम स्ट्रक्चर को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे देख सकते हैं स्लैश परसेंट का चिन्ह, फिर पोस्ट नेम, फिर परसेंट, फिर डॉट एच टी एम एल। यदि आप डॉट एच टी एम एल लगाना चाहते हैं तो, या आप बैक स्लैश को हटाना चाहते हैं, इस स्लैश को जो इस तरह से लगा रहता है, तो आपको करना क्या होगा, बाकी सब सेम रहेगा और परसेंट के बाद जो स्लैश लगा रहता है बाय डिफ़ॉल्ट उसको आपको हटा देना है। ठीक है, बस इतना ही करने के बाद आपको सेव कर देना है। जैसे मैंने एच टी एम एल ऐड किया हुआ है, आपको सिर्फ इतना ही रहने देना है जितना लिखा हुआ है, ठीक है ना, और फिर सेव कर देना है। इस तरह से आप कस्टम स्ट्रक्चर से डॉट एच टी एम एल लगा सकते हैं या स्लैश को हटा सकते हैं। इतने इस वीडियो में था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।